Reading time, reading time के ऊपर अगर बात किया जाए तो मैं आपको एक बात बता दूं, पंद्रह minute generally, please this is a harsh truth, everybody listen, जितना भी कुछ भी बोल लो लास्ट में बात आता है कि सर वो पंद्रह मिनट मिलता ही नहीं है, क्योंकि फिफ्टी परसेंट ऑफ द सेंटर्स के टीचर्स को आइडिया ही नहीं रहता है कि ये देना है, और वो आपको पेपर बांटते ही नहीं है पंद्रह मिनट पहले। वो आपको तभी बांटते हैं जब एग्जाम स्टार्ट होने वाला होता है या उससे पाँच सात मिनट पहले। तो सर ये तो जारथी है हमारे साथ, तुम्हारे साथ नहीं, पूरे जन के साथ हो रहा है, तो तुम इतना टेंशन मत लो। तो सर ये जो पंद्रह मिनट Reading Time बोला गया था, जैसे तुम क्या ही पढ़ लेते हम वही देखना चाहते हैं। मैं आपको यही बोलना चाहता हूं, ये नहीं मिलता है। आधा से ज्यादा centres don't provide such thing. और पहले से मैं चाहता हूं आप वो तैयारी करके जाओ कि नहीं मिले तो भी क्या, अगर मिल गया तो, तो बढ़िया ही है, तब क्या करेंगे, ठीक है, बट नहीं मिले तो क्या, क्या डन है। उस वजह से जिन जिन को फिफ्टीन मिनट्स Reading Time नहीं मिलता है वो अपना पेपर का Reading Time ऐसे वेस्ट करेंगे ही नहीं कि तीन घंटा आप चालू किए तो अब Reading Time हम अपना गिनना चालू करते हैं। आप क्वेश्चन नंबर टू और फाइव या जो भी दो क्वेश्चन रीड करोगे, जो आप क्या करने वाले हो, पहला अटेम्प्ट या दूसरा अटेम्प्ट, बस वो तो देखे, confidence आया कि नहीं ये तो संभाल लेंगे और करना चालू किए। भांड में गया वन में क्या लिखा है, भांड में गया फोर में क्या लिखा है, भांड में गया थ्री में क्या लिखा है। हम पहला दो देखे, चार क्वेश्चन हमने मोटा मोटी देख लिया और इससे हमने पेपर को भी जज कर लिया और खुद को भी जज कर लिया कि पहला सवाल कौन सा करना सही रहेगा, उचित रहेगा, तो वो करना हम चालू कर देंगे। मान लो टू और फाइव देख के डर लगने लगा तो भले ही हम वन या थ्री देखने लग गए, बट अदरवाइज हम ये दो ही देखेंगे और इसके बाद हम पहले करना चालू करेंगे। पहले हम फोर्टी परसेंट ऑफ द पेपर भी बना ले, शुरू का पांच मिनट पढ़ के तो बेटर है, रेदर देन पहले हम पूरा क्वेश्चन पेपर देखें। मेरे को वो फील गुड नहीं लगता। हाँ, कई क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनके कुछ कुछ बात आप तुरंत साइड में लिख सकते हो, तो ये अब एक मैं बता दूं अनएथिकल प्रैक्टिस है, but as a teacher I say this कि आप कर सकते हो वो काम। और वो ये है जैसे कॉस्ट शीट या कॉस्ट अकाउंटिंग जैसा सिस्टम का सवाल में आप प्लस माइनस प्लस माइनस जैसे बीआरएस में लिखते हो, या ऐड करना है कि लेस करना है कि क्या करना है, या कोई चीज को जिसको ध्यान रखना है कि भाई ये नहीं लेना है उसको क्रॉस कर देना है, उतना कर सकते हो क्वेश्चन पेपर में विद पेंसिल। क्या डन है बात? तो सिंस आप कॉस्ट शीट का पहला सवाल पढ़ रहे होंगे या फिर आप पहला सवाल ओवरहेड्स का पढ़ रहे होंगे, तो वहां पे आप वो सब काम कर सकते हो कि भाई इसको इस रेशियो में बांटना है। मान लो वो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन आ गया, तो एरो दे दिया बस कि इसको इससे बांटना, इसको इससे, ताकि जब वापस से सम्स पड़े तो माथा नहीं लगाना है। जैसे वो एचपी इंटू आवर्स वाला बात था ना, वो कहीं लिख लिया भाई यहाँ मशीन इंटू हॉर्स पावर करना था, number of machine hour into horse power. उतना लिखने से क्या होता है, जब पेपर वापस पढ़ते उस सवाल को तो पूरा पढ़ना नहीं पड़ता, थोड़ा सा पढ़ने से हो जाता है। ये काम आप फिर भी कर सकते हो अपने लिमिटेड टाइम में। मान लो पंद्रह मिनट मिला भी, मिला भी तो बता दूं उसमें से पांच मिनट आपका खोटी होता है सारा वो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क करने में। आपको मालूम होगा आपको बहुत काम करना पड़ता है, सारे सर्कल, ओएमआर में लिखना लिखना, सब काम करना। बच गए ये तो कम से कम इसमें कोई एमसीक्यू नहीं है शीट, अगर वो होता तो और टाइम लगेगा। क्रैक्स में तो टोटल तीन जगह एडमिनिस्ट्रेटिव काम करना है आपको, एमसीक्यू पेपर में दो बार आंसर स्क्रिप्ट में, क्योंकि दो आंसर स्क्रिप्ट मिलेगा, डीटी और आईडीटी अलग, तो यहाँ पे सबसे ज्यादा टाइम लगता है और वो पहला वैसा पेपर आता है, क्योंकि इससे पहले और कोई ऐसा पेपर नहीं हुआ होगा। अकाउंट्स स्मूथ एक बार, सेकंड लॉ सिर्फ दो, क्या क्या एमसीक्यू और मेन मैट, फिर क्या आता है कॉस्ट स्मूथ। सबसे ज्यादा झंझट टैक्स में पहला तो ये हो जाता है कि पेपर पढ़े कि पहले ठीक से लिख ले चारों जगह, क्योंकि अल्टीमेटली मार्क्स जितना भी ले आए ठीक से जितना लिख ले, अगर वो गलत हो गया ना तो लेने का देना पड़ जाता है। और लोग उसको चार बार देख के लिखते हैं कि भाई गलत ना हो जाए, ये अभी गलत, और फिर भी आके मेरे को पूछते हैं सर वो हम ना सर्कल करना थोड़ा सा भूल गया था, चलेगा क्या? और हमको उस दिन तसल्ली देना पड़ता है, हाँ रे कोई बात नहीं है। अब मेरा बात समझ जाओ हम क्या बोले, हमको तसल्ली देना पड़ता है, अरे कुछ नहीं आगे बढ़, बट वो सब प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। बट आज के डेट में भी बता दूं, तुम भी अगर मेरे को बाद में बोलोगे ना, मैं यही बोलूंगा अरे कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ो, नेक्स्ट पेपर के लिए तैयारी करो। बट क्यों ऐसा काम करना भाई, जो पता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको पहले ठीक करो ना। मार्क्स तो जो आएगा आएगा, पहले वही नहीं हुआ तो जितना किए वो भी पानी फिर जाएगा। ठीक है, एक बहुत अच्छा स्ट्रेटजी है विच इज जो बच्चे ध्यान नहीं देते, आपका पेपर में ना फर्स्ट पन्ना में क्वेश्चन नंबर वन का A B C D two three four ऐसे करके एक चेक बॉक्स रहता है जिसमें आपको टिक करना पड़ता है कि आप कौन सा सवाल किए हो। अस्सी परसेंट बच्चे ये काम करते ही नहीं है, क्योंकि वो जब तक पहुंचते हैं आगे तक वो भूल जाते हैं आगे टिक करना था, या तो हाईएस्ट एक टिक करते हैं कि पहले पहले मैं याद था टू करना है तो टू में जाके टिक किए, करना चालू किए, पसीना छूट गया, उसके बाद वो पन्ना ही नहीं घूम के आता है, वो पन्ना अब आएगा ही नहीं, सीधा आगे ही लिखा जाएंगे, लिखते जाएंगे लिखते जाएंगे, लास्ट में जाके जब पेपर देखेगा ध्यान नहीं देंगे, जमा कर दिए। This creates the most most disastrous impression on a teacher, because as per checker he is seeing your this paper first, और उसको क्या दिख रहा है आप कितना क्वेश्चन किए हो, एक। सर वो देखेगा तो अंदर, जब तक उसका मेंटेलिटी आपके लिए क्या हो गया आप ये सोच लो।
कि आप कैसे बच्चे हो, आपने क्या अटेम्प्ट किया है। यानी ये पेपर में तो टिक रहना बहुत जरूरी है। और मैं आपको बता दूं, आप अगर ज्यादा टिक कर देते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप अल्टीमेटली वन तो अटेम्प्ट किए ही थे, चाहे कुछ ना कुछ ए बी सी डी में एक तो करोगे, तो कम से कम ए बी सी डी तो टिक कर दिए कि भाई वन किए थे, छोड़ दिए जगह, नहीं हुआ, जगह तो बनाया ही था, वापस आने का टाइम नहीं मिला, वन का टिक किए। अब जब आपको मालूम है आपको इतना अटेम्प्ट करना ही है, करके छोड़ दो। और ये बात मेरा समझ लेना, चाहे थ्योरी चाहे प्रैक्टिकल, चाहे दो नंबर का आता हो चाहे सौ नंबर का आता हो, अटेम्प्ट हंड्रेड का करके आना है। सर ये स्किल कैसे आता है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्किल, और ये बहुत जरूरी है, चाहे पेपर में दो नंबर का है चाहे पेपर में सौ नंबर का है, लिख के तो बॉस पूरा आएंगे, और वो करना बहुत जरूरी है। मैं बता दूं आपको, अगर आप पेपर अनअटेम्प्टेड छोड़ते हो या कोई भी क्वेश्चन अनअटेम्प्टेड छोड़ते हो, ये बहुत गलत तरीका है। और आप लोग डिसहार्टन होते हो, मालूम क्या कि सर हम ना टू का सिर्फ आधा ही किया तो पांच नंबर छूट गया। मैं तुम्हारी जगह होता ना तो बोलता हूँ, मैं टू का अगर क्वेश्चन का टू का पहला लाइन भी लिख के आया ना, पूरा अटेम्प्ट करके आया हूँ paper. I am not joking. It creates a confidence in yourself as well as वो जो सामने वाला चेक कर रहा है, क्योंकि वो टू में टिक देख दिया, भले ही तुम पहला वर्किंग नोट का नाम लिख के बस चालू किया था, तुम तो बोल के आते हो घर पे, अरे उसका आठ मत गिन, उसमें आठ कम मिलेगा तो अनअटेम्प्टेड 92 मार्क्स का अटेम्प्ट करके आया था। हम तो बोलते हैं हंड्रेड में गिनो उसको। तुम्हारा गलत थिंकिंग है सोचने का, क्योंकि तुम कंजर्वेटिज्म बाद में लगाओगे ही मार्क्स लेते वक्त। तो अभी तुम हंड्रेड बोलो ना कि सौ का मार्क क्या है सर, कुछ भी लिखे हैं बट मार्क क्या आए हैं सौ का अटेम्प्ट। अगेन आपका लेवल अलग चले जाएगा अपने लिए ही कि हम हम निकाल लेंगे, हम कर लेंगे चाहे जो। और हम यही देखते हैं, लोग इक्विवेलेंट कंसेप्ट यहां लगाते हैं, पेपर में नहीं लगाएंगे सम्स में, पेपर में नहीं समझ में आएगा इसको इक्विवेलेंट कैसे करना है। यहां ठीक ही लगा लेंगे कि अगर हम इतना पार्ट किया है तो मतलब हम इतना मार्क का किया है, इक्विवेलेंट कंसेप्ट वहां ठीक लगा लेंगे। पेपर में जो सम्स में करना होता है उसमें तो दिमाग नहीं चलता है, सर इक्विवेलेंट कंसेप्ट क्या बोल रहे हो, डब्ल्यू आई पी नहीं आता हम लोग को। तो प्लीज एवरीबॉडी आराम से ये जो इनकम्प्लीट सम्स होता है उसको आप हंड्रेड मान के आइएगा, क्या डन है, तभी जाके दिमाग और अच्छा लगेगा कि अरे नहीं किया तो यार दो तो चीज निकाला, तीसरा चीज नहीं निकाला, नहीं निकाला, कोई बात नहीं। और वही तुम लोग स्ट्रेस लेते हो, अरे हम इसका दस नंबर में चार नंबर जितना ही करके आया, मत सोचो उतना, क्योंकि वो सामने वाला भी नहीं सोच रहा है, वो आपका टिक देख रहा है, जहां उसको लग रहा है ये बच्चा ऐसा है जिसने पूरा पेपर सॉल्व किया, अब हमको इसको चेक करना है। तो पहले सम से उसका मेंटेलिटी आपके लिए बदल जाता है।
और जो पहला दो क्वेश्चन होता है ना, प्लीज उसको वैसा लिखो कि उसमें काटा-कुटी ना हो और उसमें गलती ना हो। हो गया तो बात अलग है, ऐसा नहीं है आठों पेपर में आपका दिन अच्छा चलेगा और आपका राइट बनेगा सारा चीज, बट कोशिश ये रहेगा पहला दो क्वेश्चन, पहला दो क्वेश्चन मतलब पहला दो set around thirty two to forty marks, thirty two to forty marks आपका अच्छा होना चाहिए। उसके बाद आप जैसा घिसना पिटना करना मेरे को कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अगर मैं उस थर्टी टू टू फोर्टी मार्क्स में आपका सेवेंटी परसेंट मार्क्स भी पकड़ता हूँ, लेट्स से फोर्टी मार्क्स में सेवेंटी परसेंट मार्क्स आता है, मतलब मैं इसमें भी मान रहा हूँ क्या हो रहा है अपना बहुत ज्यादा गंदा, मतलब हो रहा है ना कि इसमें भी बारह नंबर चला गया, समझ रहे हो आप। तो बाकी का कितना मार्क्स बचा, सिक्सटी में अगर मेरा फिफ्टी मार्क्स भी आता है, फिफ्टी परसेंट आधा आधा भी सब में देता है, तो तीस कितना होता है, फिफ्टी एट। मतलब कुछ भी हो फिफ्टी एट तो सम्स आ ही सकता है भाई पेपर में, जिसमें एमसीक्यू हुआ तो माशाअल्लाह ये चीजें डिफरेंट और सिनेरियो सिक्सटी तक चले जाएंगे। बट ये ऐसा भी ना हो अगर आप सोच रहे हैं इतना मेहनत करने के बाद यहाँ जंगली जैसे बैठ के, तो हाँ बिना नहाए धोए आए हो, कुछ भी बुट गया, तो हम अपना बता दिए, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं कि ये जो चीज है अगर ये उसके बाद भी नहीं हो रहा है तब तो I don't think so we deserve to give exam also. क्या डरना है, इतना तो सर बहुत आसान है करना। अब ये सोचो अगर यहाँ कोई पेपर में ये अगर थर्टी जैसा भी जाता है, मान लो थर्टी परसेंट ही मिला तो कितना होता है, कितना हो गया फोर्टी सिक्स, अभी भी तो पास है। अरे मतलब जिस पेपर में डर लगता है ना आपको सर फेल होंगे कि पास होंगे, हाँ, तो उसमें फोर्टी सिक्स तो आ रहा है, हम नाम क्यों बोले, वो तो डीम्ड है। क्या बोलो, डन है बात आपको पक्का एवरीबॉडी? चलिए फेल होना इम्पॉसिबल है गाइस, चलिए आप सब पास हैं, आइए चलो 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 आइए एक छोटा चैप्टर सलटाते हैं पहले।